एक और बड़ी खबर यह आ रही है कि रूस यूक्रेन में युद्ध विराम की कोशिश चीन करेगा। चीन के विदेश मंत्री का यह बहुत बड़ा बयान है। रूस यूक्रेन में युद्ध विराम की कोशिश करेंगे चीन और रूस और यूक्रेन में तीसरे दौर की वार्ता की उम्मीद है, ऐसा भी चीन की तरफ से कहा गया है। और आज ही तीसरे दौर की बातचीत होनी है, उससे पहले चीन का यह बयान आना कि वो युद्ध विराम की कोशिश करेंगे और समझौते करवाने की बात करेंगे। चीन रशिया का बहुत अच्छा दोस्त माना जाता है, बातचीत भी हुई थी पुतिन की और अपने काउंटर पार्ट के साथ।
पीएम मोदी से जेलेंस्की की बातचीत पर ट्वीट भी आया है। प्रधानमंत्री मोदी ने रूस के हमले को लेकर जानकारी दी गई है उनको, जेलेंस्की ने उनको जानकारी दी और भारत की मदद के लिए धन्यवाद दिया है जेलेंस्की ने। तो ट्वीट आपको बता दें, informed Prime Minister Narendra Modi about countering Russian aggression. हमने प्रधानमंत्री मोदी को रूस के हमलों को लेकर जानकारी दी है। Appreciate the assistance to the citizens during the war and commitment to direct peaceful dialogue at the highest level, grateful for the support to the Ukrainian people. Hashtag stop Russia. ये यूक्रेन की ओर से ट्वीट किया गया जिसमें प्रधानमंत्री मोदी को बताया गया कि रशियन जो लगातार हमले हो रहे हैं उसकी जानकारी दी गई है और साथ ही यूक्रेन की ओर से धन्यवाद दिया गया है जिस तरह से भारत की कोशिश हो रही है कि किस तरह से मदद पहुंचाई जाए, मदद पहुंचाई गई है यूक्रेन को भारत की ओर से और साथ ही साथ रशिया के साथ जो लगातार प्रधानमंत्री मोदी भी बातचीत कर रहे हैं और इस मामले को बातचीत के जरिए सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।